हेलो एवरीवन, तो आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में अपन डिस्कशन करने वाले हैं SMC smart money concept जो है उसका एंट्री मॉड्यूल फर्स्ट के बारे में, ठीक है। तो SMC entry module क्या है उसके बारे में अपन प्रॉपरली डिस्कशन करने वाले हैं एंड आप इसको कैसे बेटर तरीके से समझ सकते हैं उन सारी चीज़ों को लेकर अपन डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो आपके सामने मैंने एक स्ट्रक्चर ड्रॉ किया हुआ है। तो सबसे पहले क्या है कि आपका मार्केट जो स्टार्ट होता है वो डाउन साइड से स्टार्ट होता है, यहाँ से, ठीक है। ये आपका मेन पॉइंट है। मार्केट यहाँ से स्टार्ट होकर अप जाता है एंड मार्केट हल्का सा करेक्शन करने के लिए डाउन आता है। कभी भी आपने देखा होगा कि मार्केट डायरेक्टली अप नहीं जाता या डायरेक्टली डाउन नहीं आता, करेक्शन करना मार्केट का नेसेसरी रूल है। देन उसके बाद मार्केट क्या होता है, रिसेंट वाला जो भी हाई होता है उसको ब्रेक करके देन मेजर जो हाई होता है उसको ब्रेक करता है। तो मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया कि पीओआई क्या होता है, ऑर्डर ब्लॉक क्या होता है, बॉस क्या होता है, चोस क्या होता है, सारी चीज़ें ऑलरेडी मैंने पढ़ा रखी है। नेक्स्ट पार्ट है SMC entry module का फर्स्ट। ऐसे चार लेक्चर्स होंगे जिसमें अपन एंट्री के बारे में जानेंगे कि प्रॉपर अपने को कहाँ पे एंट्री करनी चाहिए, ठीक है। तो मार्केट जब भी क्या करेगा कि आपका जो लेफ्ट तरफ की वाला जो हाई होगा, अगर मार्केट इस लेफ्ट हाई को ब्रेक करेगा देन अपन क्या कहेंगे कि ये अपना बॉस हो गया, यानी कि ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो चुका किस साइड में, जिस डायरेक्शन में मार्केट मूव दे रहा है उस साइड में, ठीक है। देन उसके बाद मार्केट क्या करता है कि रिसेंट वाला जो आपका लो है, अगर मार्केट उसको लेता है किधर से, लेफ्ट साइड से, तो उसको अपन इल्यूजमेंट कहते हैं, आईडीएम शॉर्ट फॉर्म में, ठीक है। इसके लिए तीन चीज़ याद रखना, या तो हो सकता है कि मार्केट कैंडल क्लोज दे लास्ट वाले लो के नीचे, या विक स्वीप करे, या इक्वल भी होगा तो भी क्या होगा कि जैसे आपने कई बार देखा होगा कि एक ही लाइन पे टू थ्री बार जो है मार्केट टच करके अप एंड डाउन होता है, तो वहाँ पे क्या होगा, equal high, equal low, recent low, recent high, वो जो भी टच होगा देन उसको भी आप कंसीडर कर सकते हैं, ठीक है। बट मेजरली मेरा कहना यही है अगर इसके नीचे स्वीप कर दे तो वो थोड़ा बेटर रहेगा, राइट, बट आप समझ सकते हैं। तो आपको मैंने ये भी बता दिया बॉस क्या होता है, इल्यूजमेंट क्या होता है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, जैसे ही मार्केट इल्यूजमेंट लेके अप जाता है, फिर अगर मार्केट क्या करता है कि पीछे लेफ्ट हैंड की तरफ वाला जो अपना क्या है हाई है उसको मार्केट ब्रेक करता है तो बॉस होता है। बट ये रियल बॉस नहीं है। रियल ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर कब माना जाएगा, जब आपका मार्केट इल्यूजमेंट लेगा, राइट, वो आपका real break of structure consider होगा, ठीक है। बाकी ऐसे तो आप काफ़ी सारे मार्क कर सकते हैं विदाउट इल्यूजमेंट, बट जहाँ पर इल्यूजमेंट लेगा मार्केट वो सबसे अच्छा होगा, ठीक है। इसलिए मैंने यहाँ पे इसको कुछ भी मार्क नहीं किया है। देन मार्केट क्या हुआ, हल्का सा डाउन आया। अगर मार्केट इस वाले लो को ले लेता, इस वाले को यहाँ से कुछ इस तरीके से आके।
तो इसको अपन इंड्यूसमेंट मानते, देन इसको मैं बॉस लिख सकता था, बट मार्केट ने ऐसा कुछ भी नहीं किया तो अपन इसको कुछ भी नहीं लिखे। देन मार्केट क्या करता है, हाई गया वापस, अब गया। अब यहाँ पे देखिए ये क्या है, एक घंटे वाली पीओआई है, यानी कि पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट। ये एक घंटे में क्या हुआ कि मैंने एक घंटे का टाइम फ्रेम, वन आवर का टाइम फ्रेम लिया एंड वहाँ पे देखा कि एक पीओआई होती है। पीओआई क्या होती है, लास्ट वीडियोस आगे देख लीजिए। आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जितने भी SMC के कॉन्सेप्ट से रिलेटेड वीडियोज है सबके लिंक मिल जाएंगे, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। ओके, तो पीओआई क्या होती है, जैसे ही आपके मार्केट ने पीओआई के अंदर टैप किया, ठीक है, तो अब यहाँ पर क्या करना है, अपने को वन मिनट के अंदर स्विच हो जाना है, ठीक है, एंट्री मॉड्यूल फाइंड आउट करने के लिए। बट मैं आपको सेम टाइम फ्रेम वाला कॉन्सेप्ट समझा रहा हूँ अभी के लिए। तो मान लीजिए आप 15 मिनट टाइम फ्रेम का यूज़ कर रहे हैं एंड यहाँ पर पीओआई के अंदर आपका मार्केट टैप करता है। अब दो सिनेरियो हो सकते हैं, तो मार्केट टैप करके हल्का सा डाउन आए, देन ऊपर की तरफ कुछ इस तरीके से आपको एंट्री दे, बट मार्केट ऐसा नहीं करता है। मार्केट क्या करता है, आपका रीसेंट वाला जो लो है उसको ब्रेक करता है, ठीक है। अब एक चीज़ समझिएगा, थोड़ा सा ये आपके लिए एक बहुत अच्छी चीज़ भी हो सकती है, आपको समझना ज़रूरी है। अगर मार्केट मिड में या छोटे टाइम फ्रेम पे कहीं पे अगर आपके स्ट्रक्चर को ब्रेक करता है, कौन सा वाला स्ट्रक्चर, रीसेंट वाले लो को, ठीक है, रिसेंट वाले लो की बात कर रहा हूँ, तो वहाँ पर आपको इंड्यूसमेंट समझना है, उसको इंड्यूसमेंट कंसीडर करना है। देन अगर आपका मार्केट किसी पीओआई या ऑर्डर ब्लॉक में टैप करता है हायर टाइम फ्रेम पे, लाइक फाइव मिनट हो गया, फिफ्टीन मिनट हो गया, वन आवर हो गया, तो वहाँ पर आप डायरेक्टली उसको चोज लिख सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये सिर्फ high time frame POI order block के केस में काम करेगा, अदर जगह आप इसको कंसीडर नहीं कर सकते, अदर जगह आपको इंड्यूसमेंट ही यूज लेना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, आपका डायरेक्ट चोज हो गया, यानी कि चेंज ऑफ स्ट्रक्चर हो गया, आपका मार्केट डाउन आया, ठीक है। अब डाउन आने के बाद क्या हुआ, मार्केट थोड़ा सा ऊपर गया, देन मार्केट फिर से डाउन आया, ठीक है। अब यहाँ पे समझिए, अब यहाँ थोड़ा उल्टा केस चलेगा, कैसे, अब यहाँ से मार्केट क्या हुआ कि डाउन में जाना स्टार्ट कर दिया, यानी कि मार्केट अब बियरिश हो चुका है यहाँ से। ये इतना जो सिनेरियो आपने देखा, इस पोजीशन के अंदर जो मार्केट था वो अपना जिस मोमेंटम में रन हो रहा था वो था अपना बाय मोमेंटम। देन यहीं से जैसे ही मार्केट ने पीओआई में टैप किया या ऑर्डर ब्लॉक या एफवीजी या कुछ भी समझ लीजिए, जो भी चीज़ यहाँ पे पेंडिंग रही होगी उसके अंदर टैप किया, देन मार्केट ने रीसेंट वाले लो को लिया, ठीक है, हायर टाइम फ्रेम पे यहाँ पर अपन ने जोन मार्क कर रखा था, यहाँ पे मार्केट नीचे आ गया। अब मार्केट क्या हुआ, जैसे सेम इधर ये पुल बैक लेता है वैसे ही मार्केट ने क्या किया, वापस ऊपर गया, ठीक है। अब ये जो हाई था इसको ब्रेक किया, लेफ्ट वाले हैंड की तरफ के हाई को, तो मार्केट ने क्या किया, इंड्यूसमेंट ले लिया। अब इंड्यूसमेंट लेने के बाद आप कभी भी देख लेना, एक चीज याद रखना, अगर आपका मार्केट अप जा रहा हो या डाउन आ रहा हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जब भी आपका मार्केट सुनना मैं क्या बोल रहा हूँ, जब भी आपका मार्केट अगर मान लीजिए बाई साइड में है, ठीक है, और आपको हायर टाइम फ्रेम पे मार्केट जो बियरिश दिख रहा है पूरा, अगर मार्केट आपका बियरिश है पूरा हायर टाइम फ्रेम पे आप देख रहे हैं, देन जैसे ही आप शॉर्ट टाइम फ्रेम पे किसी पे जाते आपका मार्केट रीसेंट वाले अगर लो को ब्रेक कर देता है, सॉरी हाई को, डाउन फ्रेम में हाई को ब्रेक कर देता है, तो जो उसके ऊपर वाला जो ऑर्डर ब्लॉक होगा वो आपका हाई प्रोबेबिलिटी ऑर्डर ब्लॉक होगा कि मार्केट यहाँ से आपका डाउन जाए, ठीक है, कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पर आपको वन मिनट में स्विच होना है, एंट्री लेनी है। वन मिनट में स्विच होकर एंट्री कैसे ले सकते हैं वो मैंने ऑलरेडी बता दिया है, ठीक है। अब यहीं पे आपको मैं सेकंड केस अभी समझा दूंगा। तो क्या हुआ कि मार्केट ने यहाँ पे आपका इंड्यूसमेंट लिया, इंड्यूसमेंट लेने के बाद में ये पीओआई के अंदर एक ऑर्डर ब्लॉक था, ठीक है, इस ऑर्डर ब्लॉक को मार्केट ने टैप किया एंड देन सडनली स्पाइक, ठीक है। आपको इस तरीके से कुछ एंट्री लेना है, ठीक है, सारी चीज़ें आपको समझ में आ रही होगी। अब इसके बाद क्या होगा कि मान लीजिए आपने एंट्री तो प्लान कर ली, लेकिन स्टॉप लॉस एंड टीपी कहाँ रहेगा, तो जो ये वाला पॉइंट आपका है, ठीक है, यहाँ पे आप एंट्री लेंगे एंड स्टॉप लॉस आप यहाँ पे रखेंगे, ठीक है। आप रखना चाहे यहाँ भी रख सकते हैं, बेटर रहेगा अगर आप थोड़ा ऊपर रखेंगे तो, ठीक है। तो इस तरीके से आप कुछ इसकी एंट्री प्लान कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे क्या हुआ, जैसे ही आपके मार्केट ने इसमें टैप किया तो यहाँ पे क्या हुआ, यह आपका हो गया रियल बॉस, यानी कि ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर। अब यहाँ पे आपका चेंज यहाँ पे आ जाएगा चोच, कि जब भी मार्केट इसको कुछ इस तरीके से अप जाए एंड डाउन जाए, इसको ब्रेक कर देगा, देन यहाँ से हम ट्राई करेंगे कि अपना मार्केट बाई साइड मोमेंटम वापस ले चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको मैंने जो एंट्री समझाई ये समझ में आ गई होगी। ये मैंने आपको जो एंट्री बताई अभी, ये आपको मैंने बताई है किसकी, अगर मार्केट आपका बाई साइड में है, देन इसी को अपन रिवर्स कर देते हैं और देखते हैं डाउन साइड में, ओके। तो क्या हुआ कि आपका मार्केट यहाँ से डाउन आया कुछ इस तरीके से, अप गया, डाउन आया, मार्केट ने क्या किया, रिसेंट वाला जो इंड्यूसमेंट है उसको ले लिया, तो यहाँ पे कुछ ना कुछ ऑर्डर ब्लॉक पीवाई वगैरह कुछ होगा, देन उसको आपका मार्केट लेके सडनली डाउन आ गया, ठीक है। फिर मार्केट अप गया एंड देन डाउन आया। ये आपका हाई प्रोबेबिलिटी जोन है, आप कह सकते हैं कि फोर आवर की कुछ कैंडल आपने देख के यहाँ पे ऑर्डर ब्लॉक एफवीजी कुछ मार्क किया हुआ है, इस वाले पॉइंट की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है, कुछ मार्क किया हुआ है आपने यहाँ पे, ठीक है। जैसे ही मार्केट इसको लेके अप गया तो आपको वेट करना है कहाँ कि मार्केट नीचे आए, मार्केट नीचे पूरा यहाँ पे नहीं आया, या आपने ऑर्डर ब्लॉक बना रखा था, ठीक है। अगर आपका मार्केट इस फर्स्ट कैंडल से आके चले जाता तो देन आप यहाँ एंट्री प्लान कर लेते, well and good. But market क्या हुआ, इतना नीचे नहीं आया, तो यहाँ पे क्या हुआ कि जैसे ही आपका जो मार्केट है ये यहाँ से डाउन आया, देन आपने यहाँ पे वन मिनट में स्विच होके एंट्री प्लान की एंड देन आपने एक अच्छी खासी एंट्री कैचअप कर ली, ठीक है। तो आई होप आपको ये एंट्री मॉड्यूल आपको समझ में आ रहे होंगे, सारी चीज़ें आपको प्रॉपरली तरीके से क्लियर हो चुकी है। अब एक बार अपन चार्ट पे चलते हैं, चार्ट पे और बेटर तरीके से इन चीज़ों को कंसीडर करते हैं, ठीक है। ये मेरा चार्ट है यूरो यूएसडी का, ये करंटली मैंने जो ट्रेड लिए मैं उसी पे बात करता हूँ, तो आपको आई होप ज़्यादा समझ में आएगा। देखिए ये मेरा 15 मिनट में मैं बेसिकली ट्रेड करता हूँ, जितनी भी ट्रेड्स होती है सारी मेरी 15 मिनट में होती है। जब एंट्री मॉड्यूल पे आता हूँ मैं 5 मिनट में स्विच हो जाता हूँ। तो सबसे पहले मार्केट ने क्या किया, आप देखिए, ये मैं आपको एक बार बता देता हूँ। ये पूरा मार्केट अगर आप सिनेरियो देखेंगे तो पूरा मार्केट जो है बियरिश मोमेंटम पे है, ठीक है। यहाँ से मार्केट क्या हुआ कि बियरिश आना, एक मिनट, ठीक है, यहाँ से जो पूरा मार्केट है ये डाउन ही डाउन है, ठीक है, यहाँ तक डाउन आया। डाउन आने के बाद मैंने देखा कि ये लास्ट जोन है जहाँ पे हो सकता है कि मार्केट टैप करके अप जाए, ठीक है। ये मेरा एक सिनेरियो था जो मैंने देखा, समझा एंड जिसके हिसाब से मैंने एंट्री प्लान की, ठीक है। तो यहाँ पे हुआ क्या है आखिरकार आप समझिए, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए एक बार कि मार्केट जैसे ही डाउन आया तो डाउन आने के बाद क्या हुआ कि मैंने मार्केट का स्ट्रक्चर मैपिंग किया। तो यहाँ पे क्या हुआ, ये अपना चोच था, ठीक है, कि मार्केट अगर इसको ब्रेक करता है, कैंडल क्लोज होना जरूरी है चोच के केस के अंदर, ठीक है। अगर आपका मार्केट बॉस कर रहा है तो वहाँ पे भी कैंडल क्लोज होना जरूरी है, सिर्फ इल्यूजमेंट को छोड़ के बाकी सभी जगह कैंडल रिक्वायरमेंट है, ठीक है। बट कुछ लिक्विडिटी केस होते हैं जहाँ पर एंट्री मॉड्यूल में अपने को देखना जरूरी है, तो उसके लिए अलग से सेपरेट वीडियो आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे क्या हुआ कि मैंने देखा कि मेरा जो मार्केट है वो बियरिश था, देन यहाँ से यहाँ तक मार्केट डाउन आया। तो यहाँ पे अब देखिए मैंने आपको बताया कि यहाँ पे हो गया मेरा बॉस, यानी कि ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर। ये मैंने क्या कर दिया, यहाँ पे हो गया मेरा चोच, यानी कि चोच डायरेक्टली। बट मैं इस तरीके से नहीं करता, मैंने यहाँ पे फिर भी इल्यूजमेंट ही कंसीडर किया, क्योंकि मैं जैसा बताया कि छोटे टाइम फ्रेम में स्विच हो जाता हूँ जब भी मेरा मार्केट ऑर्डर ब्लॉक पीवाई किसी में भी टैप करता है, ठीक है। बट बड़े फ्रेम टाइम फ्रेम का जो चोच था वो ये था यहाँ पे। तो मैंने कल मार्केट का यहाँ तक आने का वेट किया, ठीक है, दो दिन लगे, मार्केट गया, वेल एंड गुड। जैसे ही मार्केट यहाँ पे गया तो मेरे पास एक ऑर्डर ब्लॉक बन चुका था अच्छा खासा, वो ये था, आप देख रहे होंगे शायद, मैं एक बार पूरा दिखा देता हूँ क्लियर करके आपको इसको, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है मैं आपको बता देता हूँ, सेकंड, इसको हटा देता हूँ।
ठीक है, देखिए ये यहाँ पे रेड कैंडल है, इसको मैंने मार्क किया था एंड ये जितना भी बचा हुआ गैप है, last candle, second candle and third candle, यानी कि फर्स्ट कैंडल का हाई एंड थर्ड कैंडल के लो के बीच को फेयर वैल्यू गैप कहते हैं। तो मेरा फेयर वैल्यू गैप जो था वो भी यहाँ पे था। तो मैंने यहाँ पे एक लिखा हुआ है कि अगर मेरा मार्केट चोच क्लोज फ्लिप एंट्री है, यानी कि मार्केट का यहाँ पर न्यूज़ टाइम था, मार्केट ने क्लोजिंग नहीं दी, तो मेरी एक एंट्री जो मैंने प्लान की थी वो की थी यहाँ पे। ठीक है, यहाँ से मैंने एक एंट्री ली थी, वो टॉप तक ली थी, यहीं तक मेरा एंट्री प्लान था। क्यों? क्योंकि यहाँ पे फिर ये नेक्स्ट हर्डल आ चुका था, ये देखिए। तो यहाँ तक मार्केट आराम से गया, मुझे अच्छा खासा टारगेट देके गया एंड एक एंट्री मैंने यहाँ पे प्लान की थी। ठीक है, तो मेरा मानना ये था कि जब मेरा मार्केट इस वाले जोन में आएगा तभी मैं एंट्री लूँगा। तो मैं वन मिनट में स्विच हो जाता हूँ यहाँ पे। अब देखो आपको यहाँ पे एंट्री लेना कैसे है। इस सिनेरियो को आप छोड़ दीजिए कुछ टाइम के लिए, क्योंकि न्यूज़ है, आप न्यूज़ में समझ ही नहीं पाएंगे। सबसे पहले क्या हुआ कि मार्केट मेरा इसमें आया, ये मार्केट ने यहाँ पे लिक्विडिटी स्वीप की, ये मार्केट ने लिक्विडिटी स्वीप की, देन मेरे इसको ब्रेक किया हाई को, रिसेंट वाले हाई को, तो मैंने यहाँ पर लिख दिया इल्यूजमेंट। ठीक है, अब इल्यूजमेंट होने के बाद मैंने वेट किया कि जब भी मेरा मार्केट इल्यूजमेंट से नीचे ऑर्डर ब्लॉक पीवाई कुछ भी बचा है उसमें आएगा, मैं एंट्री प्लान करूंगा। तो ये सारी कैंडल मिटिगेट हो चुकी है एक दूसरे से। ठीक है, ये मेरा बचा हुआ एक, ठीक है, यहाँ पर ऊपर फेयर वैल्यू गैप भी है एंड ये मेरा ऑर्डर ब्लॉक है। ऑर्डर ब्लॉक में मार्केट आया, ठीक है, जैसा मैंने आपको बताया, ऑर्डर ब्लॉक में मार्केट आने के बाद क्या हुआ, मैंने यहाँ पे एक एंट्री पुटअप की। लो क्या बताया था मैंने, जब भी आप एंट्री लें तो इस वाले लो को रखना, जैसा भी मैंने पहले बताया था। एंड देन अगर मेरा मार्केट मुझे यहाँ तक भी देके जा रहा है देन गुड, मेरा मार्केट मुझे अच्छी खासी एक एंट्री देके गया है। ठीक है, यहाँ पर मेरे को 22 पॉइंट्स आराम से देके गया है मार्केट। ठीक है, आपका अच्छा खासा रिस्क रिवार्ड रेशियो जो है मेंटेन हो रहा है। अब यहाँ से मार्केट नीचे क्यों गया मैं ये भी बता देता हूँ। इसको बोलते हैं पीवाई, पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट। ये जो आप विग वगैरह देखते हैं ना, इस पीवाई को हल्का सा टैप किया, देन मार्केट कैंडल क्लोज। तो मैं अगर यहाँ पे कंसीडर करूँ कि 15 मिनट का मेरा टाइम है, ठीक है, अब 15 मिनट टाइम फ्रेम में कहाँ पे है, ये रहा, हाँ 15 मिनट टाइम फ्रेम में आप देखिए, अगर मेरा मार्केट मेरी पीओआई के अंदर टैप करता है एंड कैंडल क्लोज नीचे करता है। सुनना मैं क्या बोल रहा हूँ, अगर आपका लिक्विडिटी स्वीप वाला आपको पार्ट समझना है थोड़ा ध्यान दीजिए। जब भी आपका मार्केट इस पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट के ऊपर क्लोज ना करके नीचे विक स्वीप करके क्लोज होता है, देन आप डायरेक्टली सेल एंट्री प्लान कर सकते हैं। सेम केस यहाँ पे हुआ कल 15 मिनट में मैंने देखा मेरे मार्केट में मैं 1 मिनट में स्विच हो चुका था, ठीक है। 1 मिनट में देखिए आप कुछ भी नहीं है यहाँ पे, मार्केट ने कोई भी एंट्री क्लोज नहीं दी है यहाँ पे, ठीक है। ये देखिए 5 मिनट, ठीक है, देखिए 5 मिनट, 5 मिनट का मैंने हाफ टाइम ले लेता हूँ मैं, 15 मिनट का फाइव, 5 मिनट पे अगर ये रेड कैंडल यहाँ क्लोज हो जाती नीचे, देन मैं यहाँ पे सेल एंट्री प्लान करता, बट मार्केट ने ऐसा नहीं किया, तो मैंने एक एंट्री यहाँ पे प्लान कर दी, देन सेकंड एंट्री मैंने यहाँ पे प्लान कर दी थी, ठीक है, क्योंकि 15 यहाँ पे इतना सा रिस्क लेना कोई बड़ी चीज़ नहीं है, ठीक है। मैंने यहाँ पर 0.01 का रिस्क लिया था क्योंकि यहाँ पर 2.4 यानी कि ढाई डॉलर का लॉस था मेरा यहाँ पर, ठीक है। एंड सेकंड एंट्री मैंने कब प्लान की, जब मेरा 15 मिनट कंप्लीट हो चुका था यहाँ पे, ठीक है। तो 15 मिनट कंप्लीट हुआ तो यहाँ पे मार्केट ने क्लोजिंग दे दी, देन आई अंडरस्टैंड कि मार्केट डाउन नहीं जाएगा, पूरा बाय मोमेंटम देगा, तो हल्का सा मार्केट बियरिश आया, देन यहाँ पे मैंने नेक्स्ट एंट्री प्लान की एंड देन मेरा बाय का ये अच्छा खासा सेटअप यहाँ से बना था, ठीक है। तो इसी तरह आपको क्या करना है कि सारी चीज़ों को अच्छे से समझना है, देखना है कि बॉस क्या होता है, चौक क्या होता है, इल्यूजमेंट क्या होता है, ऑर्डर ब्लॉक क्या होता है, पीओआई क्या होती है, ठीक है, शॉर्ट टाइम फ्रेम क्या होता है, हाई टाइम फ्रेम क्या होता है। जब आप ये सारी चीज़ें समझ जाएंगे तो आप बेटर तरीके से ट्रेडिंग को अंडरस्टैंड कर पाएंगे, समझ पाएंगे, ठीक है। तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा, ठीक है। देन अपन वापस इधर आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि इस सिनेरियो को जब आप देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि एक्चुअली जो एंट्री ली थी मैंने वो किस तरीके वाली थी, किस तरीके की एंट्री थी। एक मिनट, वो एंट्री थी ये बिल्कुल, ठीक है। मार्केट टैप किया, देन अप गया एंड मैंने डाउन का वेट किया। देखिए उल्टा हो गया, ऊपर चले गया, राइट। मार्केट अप गया, टैप किया, देन मैंने एंट्री ली। ये रिवर्स में दिख रहा है आपको क्योंकि उल्टा है इसलिए, ठीक है। तो इस तरीके से आप सारी एंट्रीज को प्लान कर सकते हैं एंड बेटर तरीके से आप अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि एक्चुअली में आपका मार्केट का मोमेंटम क्या होगा एंड किस तरीके से आपका मार्केट जाने वाला। तो आई होप आपको समझ में आया होगा।